Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, आज मैं यहाँ पे एक न्यू कोरियन ड्रामा की एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने वाली हूँ। ये कहानी है एक हाई स्कूल गर्ल की, जिसका सपना है कि वो कोरिया की एक टॉप मॉडल बन जाए। तो वहीं दूसरी तरफ ऑलरेडी एक फेमस टॉप के पॉप आइडल और मॉडल जिनवुक की। पर हमारी हाई स्कूल गर्ल को जिनवुक नहीं बल्कि उसी के ही ग्रुप का दूसरा मेंबर जेबम पसंद है। इवन जब वो जिनवुक से पहली बार मिलती है तो जिनवुक के एरोगेंट बिहेवियर की वजह से वो जिनवुक को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मान लेती है, क्योंकि उसी की वजह से वो मॉडल नहीं बन पाई थी। पर शायद गॉड को कुछ और मंजूर था। दोनों की लाइफ को एक ऐसे ट्विस्ट से जोड़ देते हैं जिससे सियोना सियोना नहीं रहती है और जिनवुक जिनवुक नहीं रहता है। मतलब आप आगे कहानी में अच्छे से समझ जाएंगे, लेकिन इस अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट की वजह से दोनों को ना चाहते हुए भी आमने सामने आना ही पड़ता है। तो क्या जहाँ पे हेट हंड्रेड परसेंट है और लव जीरो परसेंट है, वहाँ पे लव हो पाएगा? ये हम इस कहानी में जानेंगे। तो चलिए फटाफट से ड्रामा की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। ड्रामा की स्टार्ट में एक लड़की को रनवे पे एक मॉडल की तरह वॉक करते हुए दिखाया जाता है, लेकिन अचानक से वो लड़की कब हाई स्कूल के क्लासरूम में वॉक कर रही थी वो बदल जाता है और वो चिल्ला करके बोलती है कि मैं ही हूँ टॉप मॉडल। तभी पीछे से आवाज़ आती है, सियोना तुम ऑसम हो। सियोना हमारी कहानी की मेन लीड है और इसकी दोस्त सोजू इसको बहुत अच्छे तरीके से चेयर अप कर रही थी और सियोना ऑलरेडी हवाओं में उड़ रही थी कि वो ही नेक्स्ट टॉप मॉडल बनेगी। तभी वो क्लास की बाकी लड़कियों से भी बोलती है, अरे तुमने मुंह में दही क्यों जमाया है, बोल भी दो कि मैं कितनी बेस्ट हूँ। वो लड़कियां बोलती हैं, हाँ सियोना तुम ठीक ही हो। सियोना कहती है, पता है मुझे तुम मुझसे जेलिस हो रही हो, चलो अब सच सच बोल ही दो कि मैं बेस्ट हूँ। तभी वो लड़कियां बोलती हैं, तो सुनो फिर सच क्या है, भले तुम कितना अच्छा भी चल लो लेकिन तुम्हारी हाइट कम है और तुम कभी मॉडल नहीं बन सकती हो। तब सियोना बोलती है, मैं बढ़ती बच्ची हूँ, बढ़ती, अभी तो मेरी हाइट बढ़ रही है, ऊपर से मैं पतली भी तो हो रही हूँ, तुम देख लेना मेरे चार्म के आगे कोई मेरी हाइट को देखेगा ही नहीं, और जब मैं टॉप मॉडल बन जाऊंगी तो मैं तुम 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 सबको देख लूंगी, क्योंकि मैं जेबम के साथ वॉक करूंगी। तो वहीं दूसरी तरफ हमें कुछ लड़कों का फोटो शूट होते हुए दिखाया जा रहा था। ये सारे लड़के एक ही ग्रुप के मेंबर्स हैं और कुछ ज्यादा ही चार्मिंग नजर आ रहे थे। ये फोटोशूट अच्छे से चल ही रहा था कि तभी इन सारे लड़कों में से एक लड़का बोलता है, वन टू थ्री पैकअप। वो अचानक से पैकअप बोल के जाने लगता है। तो वो फोटोग्राफर बोलता है कि मैंने कब कहा पैकअप हुआ है। ये लड़का हमारी कहानी का मेन लीड है जिसका नाम जिनवुक है। जिनवुक बोलता है, मैंने कहा तो सही पैकअप हो गया है, इसका मतलब पैकअप हो गया है, तुमने ऑलरेडी फोटोज खींच लिए हैं और आगे मुझे इंटरव्यू के लिए भी जाना है। तो वो फोटोग्राफर मिस डू यानी कि उसकी मैनेजर से कह रहा था। तब जिनवुक उसे पकड़ता है और फोटो दिखा करके कहता है कि फोटो अच्छे से खींचना तेरा काम है, लेकिन मैं तुझे अपनी फोटो खींचने दूंगा ये मेरे ऊपर डिपेंड करता है, तूने बहुत टाइम ऑलरेडी वेस्ट कर दिया है, अगर तुम इतने भी, भी अच्छी फोटो नहीं खींच सकते तो तुम एक अच्छे फोटोग्राफर नहीं हो। ये कहते ही जिनवुक तो वहां से निकल जाता है, उसके पीछे पीछे बाकी लोग भी। तो वहीं अब आगे जिनवुक और जेबम दोनों को ही इंटरव्यू पे दिखाया जाता है, जहाँ पे रिपोर्टर जेबम से पूछ रही थी कि आप गर्ल्स में कुछ ज़्यादा ही पॉपुलर हैं। जेबम की पर्सनैलिटी बिल्कुल जिनवुक से अपोजिट थी, वो स्वीट और काइंड नजर आ रहा था। जब ये सवाल जिनसे पूछा जाता है कि क्या आपको जेबम की पॉपुलैरिटी से जलन नहीं होती है, तो जिनवुक बोलता है, कुछ दो चार हाई स्कूल लड़कियां इसे ज़्यादा पसंद कर लेंगी तो उससे मुझे जेलसी क्यों होगी। जेबम और जिनवुक की बातों से साफ नजर आ रहा था कि इन दोनों के रिलेशन आपस में ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। तभी वो रिपोर्टर जिनवुक से पूछती है कि आप टॉप मॉडल कैसे बने। जिनवुक बोलता है, वैसे इसका आंसर तो ऑब्वियस है, लेकिन तुम कह रही हो तो बता देता हूँ।
क्योंकि मैं एक टॉप मॉडल बनने के लिए ही पैदा हुआ था। उसका इतना कॉन्फिडेंस देख करके तो रिपोर्टर भी दंग थी। फिर आगे वो उससे पूछती है, क्या आप के टॉप मॉडल के नेक्स्ट सीजन के जज हैं तो आप क्या चुनेंगे? वो तो साफ बोलता है कि एक परफेक्ट मॉडल के पास एक परफेक्ट बॉडी और हाइट होनी चाहिए। तो वहीं दूसरी तरफ हमारी सियोना ने सपने सजाए थे कि अगर उसकी हाइट कम भी है तो भी वो इस सीजन को पास कर जाएगी। जिनवुक सिर्फ एक आध के साथ नहीं, उसके बाकी मेंबर्स के साथ भी ऐसे ही रूड था। बाकी अदर मेंबर्स भी उसके ऐसे अकड़ू बिहेवियर से परेशान ही हो चुके थे। तो वहीं दूसरी तरफ सियोना वो तो सोजू के साथ मिलकर के डिसाइड करी थी कि वो अपने फाइनल राउंड में क्या पहनेगी, कि तभी उसकी मॉम वहाँ पे आ जाती हैं और उससे बोलती हैं कि चुपचाप इस कॉलेज के फॉर्म को भर दो। तो वो उसकी मॉम से बोलती है कि भला मैं कॉलेज क्यों जाऊंगी जब मैं टॉप मॉडल बनने वाली हूँ। उसकी मॉम उसे डांटना शुरू करें उससे पहले ही तो वो वहाँ से बहाना बना करके सोजू को लेके भाग गई थी, लेकिन फिर भी वापस आती है और जाते जाते अपने जेबम की फोटो को बाय बोल करके जाती है। यहाँ से वो सीधे शॉपिंग पे चली गई थी। काफी शॉपिंग करती है और कॉन्फिडेंटली प्रैक्टिस भी कर रही थी कि वो सियोना है और वही है नेक्स्ट टॉप मॉडल। पर ऑडिशन से पहले वो बाकी लड़कियों की हाइट देख करके थोड़ी सी डिमोटिवेटेड तो होती है, पर उसने अपने आप को समझा लिया था कि तभी सोजू आकर के उसे इन्फॉर्म करती है कि अंदर जजेस में से जिनवुक भी एक जज है, मैं उसकी बहुत बड़ी फैन हूँ, तो मेरे लिए ऑटोग्राफ ले आएगी क्या? सियोना कहती है ठीक है ठीक है देख लूंगी। खैर अंदर यहाँ पे कंपटीशन स्टार्ट होता है और सियोना बहुत ही कॉन्फिडेंटली वॉक करके जाती है। उसके एक्शन देख करके तो जीवुक ने सीधे उसे डबल जीरो दे दिया था। पर बाकी दो जजेस सियोना से बोलते हैं कॉन्फिडेंस अच्छा है तुम्हारे पास, तुमने अच्छा किया। लेकिन तभी जिनवुक पूछता है कुछ और है तुम्हारे पास दिखाने के लिए? सियोना कहती है हाँ, वो वॉइस मॉड्यूलेशन भी कर सकती है। तो जिनवुक उससे बोलता है फिर तो तुम एक अच्छी कॉमेडियन बन सकती हो, तुम गलत ऑडिशन में आ चुकी हो। सियोना कहती है पर उसे एक मॉडल ही बनना है। पर जिनवुक साफ कहता है कि तुम एक मॉडल नहीं बन सकती, तो अभी गिव अप कर दो। वो नेक्स्ट कंटेस्टेंट को बुलाने लगा था, लेकिन सियोना तब कहती है आखिर दिक्कत क्या है, मैं मॉडल क्यों नहीं बन सकती हूँ? तब जिनवुक उससे बोलता है मैडम तुम्हारी हाइट देखी है तुमने, जो क्राइटेरिया हमने मांगा था वो ऑलरेडी उससे तीन सेंटीमीटर कम है। सियोना कहती है तो क्या हुआ, फिर भी वो मेहनत से मॉडल बन सकती है क्योंकि वो दिन रात सिर्फ मेहनत ही करती है। पर जिनवुक को इसके सारी बकवास से सिर में दर्द होने लगा था। सियोना कहती है कि उसे चांस चाहिए, लेकिन जिनवुक कहता है अगर प्रैक्टिस से मॉडल बना जाता तो सब मॉडल बन गए होते, मॉडल्स प्रैक्टिस से नहीं बल्कि पैदा होते हैं। बाकी जजेस उसे रोकने की कोशिश भी कर रहे थे, लेकिन जिनवुक वो तो एक बार बोलना स्टार्ट करता है तो वो उसकी बेइज्जती पे बेइज्जती करने लगा था कि एक राउंड तुमने क्वालिफाई क्या कर लिया, तुम खुद को मॉडल समझने लगी हो क्या? सियोना को बुरा लग रहा था। ऊपर से जिनवुक बोलता है तुमने कहा मैं मेहनत करती हूँ तो इसका मतलब मैं मॉडल बन जाऊंगी, तुम्हें क्या लगता है ऐसा हो जाएगा? अपने आप को धोखा देना बंद करो और अब तुम यहाँ से जा सकती हो। इसके बाद सियोना को सीधे कैरियोके में दिखाया जाता है जहाँ पे वो गा गा के अपना सारा गुस्सा उतार रही थी। तो वहीं इसी कैरियोके में जिनवुक भी आया था अपने बाकी मेंबर्स के साथ। तभी उसे एक फोन कॉल आता है और उसका दिमाग फिर से खराब हो गया था। वो वहां से जाने लगा था, लेकिन जेबम उसे रोक करके कहता है क्या चुलसुक का बर्थडे है तो तुझे यहाँ पे रुकना चाहिए। ये हमारे दिल से यहाँ रुक तो गया था, लेकिन जब ये लोग बर्थडे सेलिब्रेशन कर रहे थे तब इसने पूरी पार्टी में मनहूसियत फैलाई हुई थी। ऊपर से शैंपेन खोलते टाइम इसके ऊपर हल्की सी गिर क्या जाती है, इसके तो मुंह पे बारह ही बज गए थे। ये तो वहां से बाहर ही निकल आता है और फिर बराबर में एक अलग ही कैरियोके रूम में जाकर के अकेले में लेट जाता है और कहता है सिर्फ एक हफ्ता, क्या सिर्फ एक हफ्ते के लिए मुझे रेस्ट नहीं मिल सकता है? वहीं जिनवुक के बराबर वाले रूम में सियोना भी मौजूद थी और सियोना जिनवुक की बातें सोच करके गुस्सा हो रही थी क्योंकि उसने कहा था कि वो कभी भी मॉडल नहीं बन सकती है। और सियोना यही चिल्ला करके कह रही थी, एक बार मुझे मॉडल बनने दो, जिनवुक तुम्हारे साथ तो कभी काम ही नहीं करूंगी। कि तभी टीवी पे देखती है जेबम का गाना आ रहा था। वो जेबम के पास जाकर के कहती है कि कितना अच्छा होता अगर तुम उस शो के जज होते तो। ये लड़की इमोशनल होकर टीवी स्क्रीन को किसी करने जा रही थी कि अचानक से बिजली कड़कती है और ये बिजली वायर से होती हुई इसके माइक तक आ गई थी और फिर इसके माइक से होती हुई बराबर वाले रूम में जिनवुक के पास तक पहुंच जाती है। पूरी लाइट चली गई थी। जैसे ही रोशनी होती है जिनवुक और सियोना दोनों ही अपने अपने रूम से बाहर निकलते हैं। उनके सिर में दर्द हो रहा था। ये दोनों अनजाने में एक दूसरे के सामने आकर के बैठ गए थे और अपना सिर पकड़ के दोनों ही बोल रहे थे, अरे मेरा दिमाग खराब है क्या, मैं तो सामने हूँ। तो एक्चुअली में हुआ ये था कि उस बिजली गिरने की वजह से दोनों की आत्माएं आपस में स्विच कर गई थी। सियोना की बॉडी में जिनवुक था और जिनवुक की बॉडी में सियोना चली गई थी। ये जानते ही दोनों काफी तेज से चिल्लाते हैं। सियोना इतनी तेज से चीखी थी कि ये चीख तो जिनवुक की थी और उसके बाकी मेंबर्स ने भी सुन ली थी। अभी जिनवुक जो अभी सियोना की बॉडी में है वो उसका हाथ पकड़ के उसे लेकर के बाहर भागता है। तो अभी से सियोना जिनवुक है और जिनवुक सियोना है, मैंने ऐसे ही बुलाने वाली हूँ। जिनवुक कहता है आखिर ये हुआ क्या, वो सियोना की बॉडी को छूने लगा था। तब सियोना कहती है मुझे क्या पता क्या हुआ है। वो कहती है हाय दैया, कम से कम मेरी बॉडी को छुओ तो मत। जिनवुक कहता है तुम्हें क्या लग रहा है मुझे मजे आ रहे हैं ये सब कुछ करके। तो सियोना बोलती है तो तुम्हें क्या लगता है तुम जैसे जल्दी की बॉडी में आकर के मुझे मजे आ रहे हैं। तभी ओरिजिनल सियोना का फोन रिंग करने लगता है जिसे जिनवुक रिसीव कर लेता है और कहता है अरे कौन सी नारी बोल रही है। तभी सियोना उसे फोन ले लेती है और कहती है मेरी सोजू, ये मैं हूँ सियोना, अभी पता नहीं मैं जिनवुक कैसे बन गई हूँ। सोजू का नाम नारी भी है, उसे कुछ समझ में नहीं आता कि क्या चल रहा है। तभी जिनवुक फोन लेता है और उसे काट देता है। सियोना कहती है ये क्या किया, उसे चिंता हो जाएगी। वो बोलता है पहले तुम अपनी चिंता तो कर लो। तभी ओरिजिनल जिनवुक के फोन पे जेबम का कॉल आने लगता है और सियोना उसे देख के कहती है ओ my God मेरे ओपा का फोन। वो उठाने ही लगी थी कि जिनवुक उस फोन को कट कर देता है और उसे कहता है तुम सच में पागल हो। इधर जेबम सोचता है पता नहीं उसने फोन काट क्यों दिया, इन तीनों को टेंशन हो रही थी अब। वहीं जिनवुक ने तो सीधे सियोना का कॉलर पकड़ लिया था और उससे बोलता है सब कुछ तुम मुझसे ऑडिशन का बदला लेने के लिए कर रही हो, तुम फटाफट से मेरी बॉडी को मुझे अभी वापस करो। सियोना कहती है तुम्हें क्या लगता है मैं कोई चुड़ैल और भूतनी हूँ जो किसी की भी बॉडी में घुस जाती हूँ, कैसे वापस करूँ? जिनवुक तो चिल्लाया जा रहा था अभी मेरी बॉडी वापस करो, मुझे वापस दो। कि तभी पीछे से सोजू आ जाती है। ऑब्वियसली वो जिनवुक को सियोना समझ के खींचते हुए लेके जाने लगी थी। तू पागल हो गई है क्या, इतने बड़े स्टार के साथ क्या कर रही है? इधर जिनवुक को जब वो खींच के लेके जा रही थी तो जिनवुक कहता है ए लड़की सुन ले, मुझे कॉल करना कॉल। सोजू माफी मांगी जा रही थी, हमें माफ कर दीजिए जिनवुक सर, हमें माफ कर दीजिए। तभी सियोना पीछे पीछे जाके कहती है अरे ऐसे तो मुझे छोड़ करके मत जाओ। तभी अचानक से उसके पीछे जेबम आ जाता है और सियोना तो उसे देख करके हाय दैया जेबम। तब जेबम उससे कहता है क्या हुआ, तेरी कोई फैन थी क्या, कुछ हुआ है क्या? पर सियोना तो उसे ऐसी निगाहों से देखे जा रही थी जैसे खा ही जाएगी। और जेबम कहता है क्या हो गया तुझे, ठीक तो है ना? जेबम तो सियोना के कंधे पे हाथ रख के कहता है चल चलते हैं। सियोना कहती है कहाँ जाना है? जेबम कहता है घर जाना है और कहाँ जाएंगे? सियोना कहती है किसके घर जाना है? जेबम कहता है तू कैसी बातें कर रहा है, अपने ही घर जाएंगे और कहाँ जाएंगे? अपना घर सुनते ही सियोना की तो आंखें बड़ी हो जाती हैं। खैर वो इन लड़कों के घर पे आने के बाद बिल्कुल ऐसे खड़ी थी जैसे नई नवेली दुल्हन आ गई हो। और तो और इन लड़कों को ऐसे कपड़े चेंज करते देख वो तो शर्माने भी लगी थी। तभी लोग इससे पूछते हैं अबे तुझे हुआ क्या है, इधर उधर ऐसे क्यों देख रहा है जैसे पहली बार यहाँ पे आया हो? अरे तेरा ही तो घर है, तभी सियोना ये सुनते ही उसके तो हाथ हवाओं में चले जाते हैं कि ये मेरा घर है और सपनों की दुनिया में वो अपनी ओरिजिनल बॉडी में पूरे घर पे नाच रही थी। ये तो मेरा अपना घर है, वो भी जेबा मोपा के साथ। पीछे से आवाज़ आती है, क्या खड़े खड़े सोच रहा है, जाके मुंह भी धो ले। सियोना शर्माते हुए बाथरूम की तरफ जाती है। तो वहीं दूसरी तरफ जिनवुक सियोना की बॉडी में उसके घर तो पहुंच गया था, पर उसकी मॉम कहती हैं, लड़की आज तेरी गर्दन में अकड़ क्यों आ गई है, आखिर इतनी धीरे क्यों चल रही है, जल्दी जा अपने रूम में। तो वहीं दूसरी तरफ शीशे में खुद को देख करके सियोना सरप्राइज हो जाती है कि मेरे को तो डरा ही दिया इस जिनवुक ने। उसका फेस टच करके कहती है, वैसे चेहरा तो इसका भी अच्छा दिखता है। कि तभी उसके पास उसका ओरिजिनल फोन था जिसपे सोजू का उसे मैसेज आता है कि माफ कर दे, जिनवुक के सामने कुछ ज्यादा ही बोल दिया, अब एक काम कर तू फ्रेश होकर के सो जा। फ्रेश होने के ख्याल से उसे याद आता है कि उसकी बॉडी तो जिनवुक के पास है, कहीं वो कुछ देख ना ले। तुरंत उसे घबरा के मैसेज करती है कि खबरदार अगर तुमने मेरी बॉडी को छूने की कोशिश भी की। पर शायद जिनवुक को मजे आ रहे थे इसे परेशान करने में। वो घबराते हुए चेंज करने जा ही रहा था। वहीं सियोना कहती है, क्या हुआ अगर ये चेंज करेगा, मेरे पास भी इसकी बॉडी है, मैं पीछे नहीं रहूंगी। फिर दोनों ही एक एक करके ड्रेस चेंज करने लगते हैं और एंड टाइम पे खूब तेज से चिल्लाने की आवाज आती है सियोना की बाहर। सारे मेंबर्स हैरान हो जाते हैं कि अंदर से चिल्लाने की आवाज क्यों आई। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। तो अगर आपको ये ड्रामा पसंद आया है और आप इसका नेक्स्ट पार्ट चाहते हैं तो comment सेक्शन में जाकर के ज़रूर बता दीजिएगा। साथ ही दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।